हेलो एवरीबॉडी, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PKB EduGyan में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे NEET Counselling से रिलेटेड। तो आप सभी को पता होगा नीट का रिजल्ट आ चुका है, आप सभी ने अपना स्कोर चेक कर लिया होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे नीट की Counselling का प्रोसीजर क्या होता है, किस तरह के, की रजिस्ट्रेशन करवाई जाती है Counselling के लिए, क्या कुछ एलिजिबिलिटी रहेगी, सब कुछ इस वीडियो के अंदर आपके डाउट है वो क्लियर किए जाएंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो क्वेश्चन अराइज रहता है NEET Counselling का, वो रहता है कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, नीट के अंदर आपके कितने नंबर है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करें जनरल और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए, तो अगर आपके 50% यानी कि 138 नंबर है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ओबीसी, एससी, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 40 परसेंटाइल यानी कि 108 अगर आपके मार्क्स हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो उसके बाद में हम बात करें NEET Counselling की, जो आपका सबसे पहले बात करें नीट आपकी जो Counselling होती है वो आपकी दो कैटेगरी के अंदर डिवाइड की जाती है। एक आपके होती है ऑल इंडिया Counselling जिसको एआईसी बोला जाता है, वो आपको क्या है एमसीसी मेडिकल Counselling कमेटी एक वेबसाइट है, एक इंस्टीट्यूट है, कमेटी है, वो क्या है आपकी Counselling करवाती है। उसके बारे में भी हम थोड़ी देर में डिटेल में डिस्कस करेंगे क्या कुछ रहता है। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए NEET Counselling की दो प्रकार की होती है, एक आपकी स्टेट Counselling होती है, एक आपकी ऑल इंडिया Counselling होती है। जो आपकी ऑल इंडिया Counselling होती है वो एमसीसी कंडक्ट करवाती है और जो भी रूल रेगुलेशन होते हैं वो सभी स्टेट्स के स्टूडेंट के लिए कॉमन रहते हैं। और जो आपकी स्टेट Counselling होती है वो क्या है, अलग अलग स्टेट की अलग अलग रूल एंड रेगुलेशन होती है Counselling प्रोसीजर के लिए। आपको पता लग गया NEET Counselling दो प्रकार की होती है। उसके बाद में ऑल इंडिया Counselling की बात करें तो ऑल इंडिया Counselling के अंदर कौन कौन से इंस्टीट्यूट आते हैं। तो सबसे पहले जितने भी आपकी एक जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, चाहे B H U, A M U हो, उसके अंदर जितनी भी सीट्स होती है, मेडिकल सीट्स होती है, 100% क्या है वो एआई यानी कि ऑल इंडिया Counselling के थ्रू फिल की जाती है। उसके बाद में जो आपके एम्स के कॉलेजेस आ गए, 19 कॉलेज है वो उसके थ्रू फिल किए जाएंगे ऑल इंडिया Counselling के थ्रू। जिपमर हो गया। उसके बाद में जितने भी आपकी स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, अलग अलग स्टेट के अंदर अलग अलग मेडिकल कॉलेज होते हैं, उसके अंदर जितने भी कॉलेज जो सीट्स होती है टोटल, उसकी 15% क्या है ऑल इंडिया Counselling के थ्रू फिल की जाती है। यानी कि कोई भी कॉलेज है स्टेट का, मान के चलिए उसके अंदर 100 सीट है तो उसके अंदर जो 15 सीट है, 15 सीट है, वो किसके थ्रू फिल की जाएगी, ऑल इंडिया Counselling के थ्रू क्या है फिल की जाएगी। बाकी जो 85 जो सीट्स रहती है वो क्या है, स्टेट Counselling के थ्रू फिल की जाती है। इसके अलावा जितनी भी डीम्ड यूनिवर्सिटी होती है, इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी होती है, जिसकी फ़ीस वगैरह हाई होती है, वो सब कुछ क्या है ऑल इंडिया Counselling के थ्रू फिल की जाती है उसकी सीट्स। तो अब आपको पता चल गया होगा ऑल इंडिया Counselling और स्टेट Counselling के बीच में डिफरेंस क्या होता है। उसके बाद में Counselling के राउंड्स की बात करें तो बेसिकली क्या है, Counselling आपकी ऑनलाइन मोड के अंदर होती है। राउंड वन, राउंड टू और उसके बाद में मॉपअप राउंड होता है और उसके बाद में स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है। अगर कोई मॉपअप राउंड के बाद में कोई सीट्स खाली रह जाती है तो उसके लिए स्ट्रे वैकेंसी राउंड होता है, वो आपका ऑफलाइन होता है। वो वहाँ पे आपको यूनिवर्सिटी या जो भी आपका कॉलेज है वहाँ पे जाके आपको क्या है ये करवानी पड़ती है Counselling. और जो आपकी मॉपअप राउंड होती है और जो आपकी स्ट्रे वैकेंसी राउंड है उसमें के अंदर क्या है, जो 15% स्टेट मेडिकल कॉलेज की Counselling है वो इसके अंदर नहीं होती है। तो जो आपकी राउंड फर्स्ट राउंड टू के अंदर बेसिकली आपकी इसकी Counselling होती है। उसके बाद में स्टेप्स की बात करें Counselling के लिए कौन-कौन से स्टेप होते हैं, तो सबसे पहले आपको एमसीसी जो मेडिकल Counselling कमेटी है उसके ऊपर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। हालांकि अभी तक इसकी रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो स्टार्ट नहीं हुई है। जैसे ही वो आ, सब कुछ आता है हम आपको डिटेल में बता देंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको क्या है, लॉगिन करना है। जैसे ही आप एमसीसी पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करेंगे आपको पासवर्ड मिल जाएगा, ठीक है, उसके थ्रू आप लॉगिन कर सकते हैं। उसके बाद में आपको पेमेंट करनी है, जो Counselling की फ़ीस पेमेंट होती है वो आपको पे करनी पड़ेगी, वो भी हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। उसके बाद में क्या है, आपको अपने कॉलेज की चॉइस फिल करनी होती है, जो भी आप वहाँ पे जिस कॉलेज के अंदर आपने जो एडमिशन लेना चाहते हैं अपनी प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग वो आप फिल करना है, उसको आपको लॉक कर देना है। उसके बाद में आपका जो Counselling का रजिस्ट्रेशन का जो पूरा प्रोसीजर है वो क्या है, कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद में फ़ीस पेमेंट की बात कर रहे थे, वो देख लेते हैं। जो फ़ीस पेमेंट है अलग अलग है, जैसे कि गवर्नमेंट आपका जो इंस्टीट्यूट है उसके लिए बात करें तो आपकी जो गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट की जनरल कैटेगरी की बात करें तो आपकी फ़ीस है वो दो प्रकार की होती है। तो एक होती है आपकी नॉन रिफंड फीस, एक होती है आपकी रिफंड फीस, जो आपकी एक, एक तौर पे आप बोल सकते हैं सिक्योरिटी ली जाती है, ठीक है। तो गवर्नमेंट की बात करें तो जनरल ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की आपकी वन थाउजेंड रुपीज़ नॉन रिफंड होती है और दस हज़ार रुपये आपकी रिफंड होती है, जो आपको रिफंड मिल जाती है। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो पाँच सौ रुपीज़ आपकी नॉन रिफंड और पाँच हज़ार रुपये आपकी रिफंड होती है। ये हम बात कर रहा हूँ मैं गवर्नमेंट कॉलेजेज की। उसके बाद में जितने भी डीम्ड कैंपस है, यूनिवर्सिटीज़ है, कॉलेज है, उनकी बात करें तो दस हज़ार आपकी नॉन रिफंड रहेगी और टू लाख रुपीज़ आपकी रहेगी आपकी रिफंडेबल। तो ओबीसी के लिए आपका यहाँ पे पाँच हज़ार है, एससी एसटी के लिए बाकी दो लाख यहाँ पे सेम रहेगी। तो इस वीडियो में I hope आपके कुछ डाउट्स है वो Counselling से रिलेटेड ख़त्म हो गए होंगे।
तो अभी क्या है, आपको थोड़ा वेट करना है। जैसे ही एमसीसी का पोर्टल ओपन होता है, लिंक एक्टिवेट होता है, आपको बता दिया जाएगा। वहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है। चॉइस फिलिंग आपको बहुत ही ध्यान से अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग करनी है। कौन सा कॉलेज आपको कितने मार्क्स पर मिल सकता है उस पर भी आपको एक डिटेल वीडियो मिलेगी। इसके साथ साथ कौन से डॉक्यूमेंट आपको Counselling के टाइम में चाहिएंगे उस पर भी आपको वीडियो मिलेगी। एवरीथिंग नीट से रिलेटेड जब तक आपकी Counselling प्रोसीजर होता है, उसके बाद में स्टेट Counselling का भी आपको डिटेल में बताया जाएगा। तो चैनल के साथ जरूर जुड़े रहिएगा, एवरी आपको अपडेट टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you guys.